स्टूडेंट Class 6th के लिए आपका क्वेश्चन है, दी हुई चाप ए बी के प्रकार द्वारा दो समान भाग करो। तो क्या दिया हुआ आपके पास, एक चाप दी हुई है। तो सबसे पहले क्या लेनी है आपने, एक चाप ले लेनी है ए और बी। ए और बी पॉइंट को आपने क्या करना है, डॉटेड करके मिला देना है, ठीक है। और ए पर कंपास रखनी है और आधे से थोड़ा ज़्यादा खोलनी है और एक डॉटेड चाप लगा देनी है, ठीक है। कंपास को हिलाना नहीं है, बी पर रखना है और वैसे ही सेम दूसरी साइड से अपने एक चाप लगा देनी है जो आपस में आपको सी और डी पॉइंट पर कट करेगी। सी और डी को आपने डॉटेड मिला देना है और इसका नाम दे देना आपने पी, इसका नाम आ गया आपका ओ। तो इसके आपके चाप के दो समान पार्ट हो गए, ए और पी, पी और बी, ठीक है। Thank you.